वंदे भारत और T18 ट्रेनों की आन बान और शान तो दुनिया देख चुकी है। अब मेकेन इंडिया का कमाल हमारे पडोसी देश श्री लंका में भी रफतार भर रहा है। श्री लंका की बट्रियों पर फर्राटा भरती ये है पुलातिसी एक्स्प्रेस। जिसको श्री लंका के राश्ट्रपती मैत्री पाला सिरिसेना ने खुद हरी जंडी दिखा कर कोलंबो फोर्ट रेलवे स्टेशन से रवाना किया। ये ट्रेन भले ही अब शान श्री लंका की बढ़ाएगी लेकिन इसे बना कर तयार किया है भारत में। जी हाँ ये ट्रेन पूरी तरह से मेकिन इंडिया है। इस ट्रेन के सभी कोच चेननई की इंटीग्रल कोच फैक्टरी में तयार किये गए है। इसलिए जब कोलंबो के रेलवे स्टेशन से इस ट्रेन ने रफ्तार भरी तो भारत के राजदूत तरंजीत सेंग संदू भी वहां मौजूद थे। अब इस ट्रेन की खूबियां भी सुन लीजिए। ये एक अत्याधुनिक ट्रेन है जिसमें यात्रियों के लिए सभी सुविधाय मौजूद हैं। इसमें चारों तरफ घूमने वाली कुर्सियां हैं। यात्रियों के मनोरंजन का इंतजाम है और इंतीरियर भी बेहद ही शांदार है। ट्रेन के सभी कोच में जीपियस आधारित पैसेंजर इनफॉर्मेशन सिस्टम लगा हुआ है। इसके AC First Class Coach में 52, Business Class Coach में 64 और Economy Class में 90 यात्रियों के बैठने का इंतजाम है। इस ट्रेन को श्रीलंका रेलवे के अफसरों की डिमांड के मुताविक तयार किया गया है। और सबसे बड़ी बार तए वक्त से पहले इसकी डिलेवरी कर दी गई। वैसे अभी तो ये मेकिन इंडिया का ट्रेलर है। देश ने इसका ट्रेलर देख लिए आये। अभी फिल्म बाकी है।